नमस्कार साथियों सीजी जाव विजुकिसन के ओफिसेल यूरूप चेनल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है साथियों शिक्षक विभाग में शिक्षक विभाग में ट्रांसफर, पोस्टिंग और प्रमोसन से चुनाव आयोग नराज है जी हाँ, आयोग का निर्देश है, चुनाव आयोग के बिना अनुमती के आदेश नहीं करे जारी जी हाँ, चुनाव आयोग जो है सिक्षव विभाग से काफी नराज नजर आ रहे हैं क्योंकि सिक्षविभाग बिना पर्मिशन की ट्रांसफर की प्रक्रिया कर रहे हैं न्युक्ती की प्रक्रिया कर रहे हैं और प्रमोशन की भी प्रक्रिया करने की कोशिस कर रहे हैं इसी को लेकर जो मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी 36 गड़ हैं उन्होंने साप साप जवाब दिया है शिक्षवी भाग में बैक डेट में जारी हो रहे ट्रांसफर पोस्टिंग अब चुनाव आयोग की नजने तेड़ी हो गई है बैक डेट से जारी हो रहे है आदेश के मद्दे नजर अब चुनाव आयोग ने शिक्षवी भाग के प्रमुक सचीव को आयोग ने इसे गंभीरता से लेते हुए ततकाल आदेश से अथावत रखने का आदेश दिया है साथ ही ये निर्वाचन आयोग की बिना अनुमति के किसी भी अधिकारी या कर्मचारी का आपना तो नियुक्ति होगा ट्रांसफर पोस्टिंग होगा भार मुक्ति पद भार ग्रहन वह प्रमोसन संबंधी आदेश ना जारी किया जाए आपको बता दें कि पिछले दिनों सिक्षाई भाग में लगा तर आदेश जारी हो रहे थे बेसक उन आदेशों की जारी होने की तीथी पुरा नी थी लेकिन सवाल फिर भी उठ रहे थे कि आखिरकर आचार सहीत के बाद ये आदेश जारी क्यों हो रहे ही ये बड़ी खबर है और इसी को लेकर देख सकते हो यहाँ पर आपको जो पीडियेप दिखाई दे रहा है ये पीडियेप है मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी 36 गड़की जिसमें साभत आपर जो शिक्षविभाग के प्रमुक अर्थात जो भी आदेश जारी हो रहा है उप्रयोग तो विशय अंतरगत लेक है कि निर्वाचन कारियोग से जुड़े सभी अधिकारी कर्मचारी लोग प्रतिनिधित्व अधिक्नियम इनक्यावन की धारा 28 का कताथ भारत निर्वाचन आयोग के प्रतिनिधि पर समझे जाएंगे तो भारत निर्वाचन आयोग के प्रेश विग्यप्ति क्रमांग दिनांग 9 अक्टूबर 2023 वर राज्य में होने वाले विधान सब निर्वाचन 2023 सितू निर्वाचन कारेक्रू की घोषना कर दी गई है जारी तिथी कि सी राज में आदर्स अचार सहीता लग हो गया है उक्त आदर्स अचार सहीता प्रभावसल होने के उपरां किसी भी अधिकारी कर्मचारी की नियुक्ती इसनांतरन पदिस्थापना भारमुक्ती पदग्रहन पदनति के नुमती नहीं रखा जाए एवं किसी भी अधिकारी का बीना भारत निर्वाचन आयों के अनुमती के नियुक्ती इसनांतरन पदिस्थापना भारमुक्ती पदग्रहन न किया जाए क्रिप्या संबंधित अउगत कराए तथा पालन प्रतिवेदन भी प्रेशित करें तो ये इस पस्ट आ अधिकारी के माध्यम से पड़ा है तो साथियो अब जो है प्रमोशन के प्रक्रिया तो रुके की साथ ही साथ जो है शिक्षक भरती जो हो रही है तो नियुक्ती की प्रक्रिया पर भी यहाँ पर रोक लग सकता है फिर आल इस वीडियो में इतना ही जैन